आरसीवी अन्बॉक्स इवेंट से आ चुकी है तीन बड़ी अपडेट्स नाम लोगो जर्सी सब कुछ बदल चुका है रॉयल चैलेंजर्स बिंगलॉर की टीम का सबसे पहले दोस्तों अगर मैं बात करूं आरसीवी के नए नाम की तो पहले जैसा कि मैंने आपको बताया था आरसीवी का पहले नाम था रॉयल चैलेंजर्स बिंगलॉर जिसको चेंज कर दिया है आधिकारिक रूप से गोश्रा कर दिया है रॉयल चैलेंजर्स बिंगलॉरू होने वाला है दरसल दोस्तों यह जो बैंगलॉर है यह बैंगलॉर सिटी का अधुनिक नाम है और बैंगल भाशा में तो लोकल लोगों के साथ कनेक्ट करने के लिए विंगलूरू कर दिया गया है अब यह तो मैं पहले ही बता चुका हूं लेकिन स्क्रीन पर आप लोगों देख पा रहे होंगे जी आरसीवी का नया लोगों आ चुका है इन्होंने अपने लोगों को पूरी तरीके स से बदल दिया है क्योंकि पहले साइन तो कुछ इसी तरह का शेर दिखता था इनके लोगों में लेकिन नीचे जो है वो पूरा रॉयल चैलेंजर विंगलूरू लिखा होता था अब नीचे आरसी भी लिखा हुआ है लोगों की नीचे आप देख पा रहे होंगे और रॉयल चैनलस बिंगलूरू बहुत छोटे एक्षरों में लिखा हुआ है तो कुल में लाकर इन्होंने अपना पूरा लोगो चेंज किया है हाला कि आरसी भी की टीम का लोगो पहले भी चेंज हो चुका है 2008 में जब से शुरुआत हुई थी तब से 3-4 बार आरसी भी लोगो आरसी भी के फैन नो लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दो चैनल को सब्सक्राइब करका बैल आइकन दबाओ क्योंकि हर टीम की खबरे देते हैं अब जर्सी की बात कर लेते वहीं जर्सी का क्या हाल है तो नई जर्सी भी आ चुकि एस समय आप अपनी स्क्रीन पर रॉयल चैन्योस बिंगलॉर की नई जर्सी देख पा रहे होंगे कुछ सोर्सेस के अवाले से अलग-अलग तरह की जर्सी आई पहले ये कहा गया था कि इनकी जर्सी नीले कलर की हो गई है बट रिपोटेटली ऐसा नहीं है हलका सा नीला टिंच डाला गया है ब्लैक के साथ तो जब आप उसको अलग-अलग एंगल से लिखते हैं तो हलकी सी फीलिंग आती है कि नीला कलर है इनकी प्रैक्टिस जर्सी तो RCB की पूरी नीले कलर की हो गई थी लेकिन इस जर्सी में काला पन जादा है नीली भी है अधरवाइस सारा कुछ चेंज इतना कुछ चेंज कैसी लगी अभी वाला सब कुछ अच्छा है या पहले वाला सब कुछ ना चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो भाई देर मत करो आइपल का पूरा मज़ा मिलेगा सब्सक्राइब को बेटर नीचे हिट करका वैल आइकन दबाओ